नमस्कार दोस्तों मेना नाम है महिमा रस्तोगी और मुझे कविताय लिखना बहुत पसंद है तो मेरी कुछ रचनाओं में से आज मैं तीन कविताइं आपको पेश करूँगी तो थोड़ा गौर परमाईएगा मेरी पहली कविता का नाम है अपने सपनों से कहना तो यह जो कविता है यह जब हम कोई मुकाम हासिल कर लेते हैं तो हम कुछ गमंड आ जाता है हमारे अंदर तो यह कविता है कि कैसे हम उस गमंड को अपने उपर नाहावी होने दे और क्यों नाहावी होने दे उस बारे में कभी-कभी हम सपनों की तलाश में उस उचाए के पीछे यू भागते हैं कि जब उचाए तक पहुचते हैं, वहां से कुछ खास देख नहीं पाते हैं रिष्टे धुनले पर जाते हैं, बश्पन के यार पीछे जूट जाते हैं हम अपनी रू से विच्छर जाते हैं, कौन है हम और कहां से आते हैं ये भूल जाते हैं हाँ जानती हूँ शाय की इस गुरूर में चीज़े सीधी नहीं मालूम पढ़ती हैं फ़र पता है क्या, आस्मा चाहे कितना ही उचा क्यों ना हो, उसे देखने के लिए जमी की जुकाओ की जरुरत तो पढ़ती है तो चाहे जिन्दगी तुमें कितनी ही लंबी उडान क्यों ना दे, तुम जमी पर अपनी पूरी जमीर लगाए बने रहना हामें हूँ यही, हामें हूँ यही, पहुच गई हूँ, लेकिन संग अपने यादों का एक बकसा ठाट लाए हूँ यह अपने सपनों से कहना, जिन्यारों ने मुश्किल वक्त में मेरा साथ दिया उनकी यादे जिन्दगी के सुख और दुख अपनों के संग बाटने की यादे तुम्हें सोचने से लेकर तुम्हें पाने तक के सफर की यादे यादे हर उस लम्हे के जिसने मुझे तुम्हें पाने के काबिल बनाया यह अपने सपनों से कहना बहुत बहुत शुक्रिया